नमस्ते, Kusum के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग बनाएंगे Condensed Milk. तो Condensed Milk बनाना स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, इस Condensed Milk को आप ना कोई भी डेजर्ट में डाल सकते हैं, कोई भी मिठाई घर में बना रहे हो तो आप उसमें यूज़ कर सकते हो। चीनी की जगह आप इसे यूज़ कीजिए, Cake में डालिए, हर चीज़ में आप इसे डाल सकते हैं। तो देखिए Condensed Milk कितना प्यारा लग रहा है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं Condensed Milk को। तो मैंने फ्राई पैन को गर्म होने के लिए रख दिया था, ये गर्म हो गया है। अब मैं इस पर हाफ़ लीटर दूध डालती हूँ। आप एक लीटर दूध भी डाल सकते हैं, पर मैं हाफ़ लीटर का ही बना रही हूँ क्योंकि हाफ़ लीटर का भी काफ़ी अच्छा बन जाता है क्वांटिटी में। तो मैं हाफ़ लीटर का ही बना रही हूँ, इसलिए मैंने हाफ़ लीटर दूध डाला है। और मैं फ्लेम को थोड़ा तेज़ कर दूँगी और इसे एक उबाल आने का वेट करती हूँ मैं। और आप जब भी इसे बनाएं ना आप Condensed Milk, तो आप कोशिश करें थोड़ा बड़ा बर्तन लेने का, क्योंकि छोटे बर्तन पे क्या होता है ना, जब हम Condensed Milk बनाते हैं और कभी-कभी आंच थोड़ा ज़्यादा दे देते हैं तो वो क्या होता है ना, गिरने का चांस रहता है। इसीलिए आप थोड़ा सा बड़ा बर्तन ले करके Condensed Milk के लिए जब भी आप बनाएं तो थोड़ा बड़ा बर्तन लें। तो चलिए हम देखते हैं इस पर जब तक उबाल आता है तब तक हम वेट करते हैं। तो देख सकते हैं दूध में अच्छी तरह से उबाल आ गया है। हम इसे एक बार अच्छी तरह से पहले चला लेते हैं क्योंकि दूध हल्का सा नीचे से चिपक चुका है, इसलिए मैं इसे एक बार अच्छी तरह से चला ले रही हूँ। और चलाने के बाद मैं इसमें करीब 200 ग्राम Sugar डालूंगी। अगर आप एक लीटर का बना रहे हो तो 400 ग्राम Sugar डालो, क्योंकि मैं हाफ़ लीटर का बना रही हूँ इसलिए 200 ग्राम Sugar डाल रही हूँ। और 200 ग्राम Sugar डालकर मैं इसे कंटिन्यू ही चलाते रहूँगी, इसे छोड़ूंगी नहीं क्योंकि ये छोड़ने से नीचे से चिपक जाएगा, इसलिए मैं इसे कंटिन्यू चलाते हुए ही पकाऊँ।
तो इसी तरह हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे, क्योंकि मैंने इस पर Sugar डाल दिया है तो इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें पकाना है। तो आप देख सकते हैं ये मेरा चल पकते पकते देखिए कैसे हल्का सा पीलापन में आ गया है। अभी हम इसे इसी तरह से और भी पकाएंगे, अभी ये पूरा नहीं हुआ है।
तो देखिए मैं इसे कंटिन्यू तभी से चलाते हुए मुझे कम से कम इसे 20 से 25 मिनट हो गए हैं। तो ये मेरा करीब हो गया है। मैं इसे और 1-2 मिनट चलाऊंगी और गैस को ऑफ़ कर देती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने गैस ऑफ़ कर दिया और मैं इस पर करीब चुटकी भर बेकिंग सोडा डालूंगी, क्योंकि बेकिंग सोडा से ही वो टेस्ट आएगा, इसलिए एकदम चुटकी भर हमें बेकिंग सोडा डालना है। पर गैस ऑफ़ करने के बाद आप बेकिंग सोडा डालें, वरना ये तो ये पूरा काला हो जाएगा अगर बेकिंग सोडा पहले डाल दोगे तो। तो हम इसे बेकिंग सोडा डाल दिया मैंने। तो चलिए हम इसे छान लेते हैं। छानने से अगर आपको छानना नहीं है तो आप इसे मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप मिक्सर में चला करके उसके बाद आप इसे रख सकते हैं। तो पर मैं इसे छान लेती हूँ। छानने से ये अच्छा सा एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाएगा, एकदम मार्केट जैसा दिखेगा। तो मैं पहले इस पर सारा डाल लेती हूँ। साल डालने के बाद फिर मैं इसे आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से छान लिया है। छानने के बाद ये कितना अच्छा लग रहा है ना मार्केट जैसा। अगर ये थोड़ा सा गाढ़ा रहता है ना तो आप इसमें दूध डाल के इसे दो मिनट और पका लीजिए तो ये बराबर हो जाएगा। और इसे ज़्यादा गाढ़ा ना बनाएँ क्योंकि इसे हमें फ्रीज़ में रखना है तो फ्रीज़ में रखने के बाद ये ऑटोमेटिक गाढ़ा हो जाता है, इसलिए थोड़ा पतला ही आप इसे रखें। और इसे आराम से आप फ्रीज़ में एक महीना तक रख सकते हैं कोई भी एयर टाइट कंटेनर में डाल करके। और किसी भी मिठाई में डालिए, Cake में डालिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ क्योंकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो आप तक पहुँच जाए।